हर जर्नलिस्ट, पत्रकार और अंट्रोपर्णियर के सामने कई मुश्किले आती हैं, हमारी भी आई, हमने भी उसका सामना किया, बट टोड़े आपको तेल यू आपको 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 प्रदान्मात्री जी, जो केंद्रे विद्याले से पढ़ा हो, मिडल क्लास फैमिली से आता हो, उसने चौदा पत्रकार और प्रोड्यूसर्स के साथ मिलकर ये नेट्वर्क कैसे खड़ा किया, क्यूंकि उसको साकार करने के लिए प्रदान्मात्री जी, स्टार्ट अप इंडिया की विजन थी, और सबसे बड़ी बात है प्रदान्मात्री जी, उस विजन ने हमें, और हम जैसे प्रोफेशनल्स को, लेवल प्लेइंग फिल दी, ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है, ये मेरा और हमारा सवभाग्य है प्रदान्मात्री जी, कि आप आज हमारे बीच मौझूद हैं, ये तीसरा रिपबलिक समिट है, और तीसरी बार, आप हमारे बीच आए हैं, मेरे लिए इससे बड़ी खुशी क्या हो सकती है प्रदान्मात्री जी, पहली बार आप 2018 में मुंबई आए, और आपने मेरा होसला बढ़ा है, फिर 2019 में आप दिल्ली के रिपबलिक समिट में आए, और आपने नेशन फर्स्ट का विजन रखा थ नेशन फर्स्ट का विजन इसी स्टेट से, इसी मंच से, इसलिए मैं और मेरी पूरी टीम आपकी आभारी है प्रदान्मात्री जी, 15 अगस्ट 2015 को आपने लाल के लिए से स्टार्ट अप इंडिया की घोशना की थी प्रदान्मात्री जी, Republic Media Network एक स्टार्ट अप है, मिडिया के शेत्र में आज, we are the fastest growing, both in reach and presence, the fastest growing news media startup in the entire world and this is possible only in India, प्रदान्मात्री जी. प्रदान्मात्री जी, आज से 6 साल पहले हमने 2017 में 6.10 के कमरे में चौक और स्लेट के साथ 14 लोगों की टीम से शुरुआत की थी, तब हमारे पास इतनी पुन्जी भी नहीं थी कि एक कैमरा खरीच सके, ओबी वेन तो बहुत दूर की बात थी, और आज मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, कि हिंदी, अंग्रेजी और बंगला में हमारे 58 करोड दर्शकों की रीच है आज हमारी. प्रदान मंत्रिजी, हर जर्नलिस्ट, हर जर्नलिस्ट, पत्रकार और अंट्रिपर्नियर के सामने कई मुश्किले आती है, हमारी भी आई, हमने भी उसका सामना किया, but today I want to tell you the reason why we have been able to do this, Pradhanमत्रिजी. For someone like me, जो केंद्रे विद्याले से पढ़ा हो मिडल क्लास फैमिली से आता हो उसने चौदा पत्रकार और प्रोडूसर्स के साथ मिलकर ये नेटवर्क कैसे खड़ा किया क्यूंकि उसको साकार करने के लिए प्रदान मंत्री जी स्टार्ट अप इंडिया की विजन थी और सबसे बड़ी बात है प्रदान मंत्री जी which I've always wanted to tell you and I'm telling you today उस विजन ने हमें और हम जैसे प्रोफेशनल्स को लेवल प्लेइंग फिल दी ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है इस विजन ने ऐसा माहौल दिया जिसमें परिश्रम, टैलेंट और इनोवेशन के साथ और टेकनोलिजी के साथ कोई भी अपना सपना साकार कर सकता है प्रदान मंत्री जी हर भार्द्य का सपना पूरे कर पूरा करने के लिए आपने देश में ऐसा एक वातावरन बनाया आपने ऐसा एक वातावरन बनाया इस देश में लेवल प्लेइंग फील्ड बनायी हमा हम जैसे लोगों के लिए जैसे स्वामी विवेकनन्द ने कहा था कि संभव की सीमा जानने का एक ही तरीका है कि असंभव के आगे निकल जाना Pranamantriji, I want to say from this stage today to you personally we believe in you, we believe in your vision and we believe in your leadership